जै गुड दे फरेंट्स आपका मेरी चैनल जी डी आल क्राप्ट में स्वागत आज हम सलाईयों से स्तरे की बिल्कुल सिम्पल सी लड्डू को पाल के लिए ड्रेस बनेंगे ये ड्रेस हमारे जीरो और एक नमबर के लड्डू को पाल के लिए इस ड्रेस को हमने सलाईयों से विर्कुल क्रिोश्य के तरह लगती है जिसे फ्रन पोस्ट बनाते हुं उसी तरह से यमारी ड्रैस मजपना इसा तो इस सिंकलाल से बना सकतें मैंलास्ट में बमAdd है प्रण लागाए यह स्वे स्धेम की स्ट Holy chis hyi इस से बनाते हैं मैंने इसए पध दो क्यों निकाले इस रोग को स्टीक कर लिया इसकी gi दरफ आ गाये चारे चिरी तरफ शुरू के दो फंद उल्ठा बनांगे देज्ट की आटंदों को मैं डबल करूंगी और लास्ट के दो फंदों को सिंगली बनाओंगे तो लास्ट में इसमें कुल हमारे 20 फंदे हो जाएंगे आठ के डबल 16 फंदे और 4 फंदे हमारे एक एक तो कुल 20 फंदे हो जाएंगे तो पीच के आठ फंदों को डबल करेंगे पहले इस फंदे को आगे से बनाते हैं फिर उनको पीछे करगे इस फंदे को पीछे से बनाते हैं इस तरह हमारे बीच के सभी फंदों को हम एक का दू करेंगे और लास्ट के दो फंदों को हम सिंगली बनाएंगे तो इसे कंप्लिट करती हुँए इस्तरे में अपनी ये row complete कर लिये अब इसकी उल्टी तरफ आ गए उल्टी तरफ शुरू के दो फंदे तुम उल्टे बनाएंगे अब बीच के जो 16 फंदे जिने हमने डबल किया था इने हम सीधा बनाएंगे उनको पीछे करेंगे हम और सभी फंदों को सीधा बनाएंगे और लास्ट के दो फंदों को उल्टा बनाएंगे तर उल्टी सलाई में हम सभी फंदों को सीधा बनाएंगे और सीधी सलाई में हम सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे उल्टी स्लाई में शुरू के लास्ट के दो दो फंदों को हम उल्टा बनाएंगे और बीच के सभी फंदों को हम सिधा बनाएंगे लास्ट के दो फंदें इन्हें हम उल्टा बनाएंगे इस तरह मारिए रोंग साइड से मारिए उल्टी स्लाई कम्प्लेट होती है अब वापस से अपनी सीधी तरफ आ गए तो सीधी तरफ शुरू के दो फंदे तो मैं उल्टे बनाते हूं और बीच के जो सोला फंदे इन्हें वापस से हम डबल करेंगे तो डबल करने के लिए पहले इस फंदे को उल्टा बनाते हैं फिर इस फंदे को सीधा बनाते हैं इस अब हमारी wrong side में आगे हमारी 4th row तो इसमें शुरु के last के 2-2 how influences तो उल्टे बनाले अभी मित के दो फंदे तो जो पुल 72 है। इने भी बनाएंगे हम्हें इस दो में 36 चतिस फंदे हो गए इसके लास्ट में आगे तो लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे बीच के सभी फंदे मैंने सीधे बना ले इस तरह हमारे फोर्थ रो कंप्लेट हो गई निफिफ रो राइट साइड में आ गए हम इसमें हम वापस से फंदे बढ़ाएंगे कुल ह हमारे इसके अंदर चतिस फंदे हैं अगर आपको बाजू वाली बनानी है तो इसके अंदर आप छे फंदे और बढ़ा ले कुल हमें 42 फंदे चीए अगर आपको बिना बाजू की चीए तो आप इनी फंदों में दो फंदे और बढ़ा के आप इसे बना सकते हैं बाजू मे के चार पंदे उल्टे ओर बनाऊगा, एक, दो, थीन, 첫 पस ओफंदे को मै एक का दो करोंगे, इससरे कर तो इसके लास्ट मे आऊंगी मैं, तो व्यास्ट में हमारे इसके अंदर पुल 42 फंदे ओजाएंगे और उल्टी सलाही में भिसलधता हैं, इससरे करोंगे सिदह बनााक मुझे उल्टा बनाना यह दोनों सलाया निकालके में कंप्लिट करते हूं फिर मैं आपको दिखाते हूं इसरे मैंने दोनों सलाइय निकाल लिए हैं कुल हमारी इसके अंदर छे सलाइय हो गई हैं तो हमारी चूली की उपर की लंबाई कंप्रेट होगे इसकी बाज्यू बनाएंगे शुरू में दो फंदे तो मैं उल्टे बनाऊंगी जो हमारी पट्टी के हैं अब चार फंदे एक दो तीन चार चार फंदे तो कुल हमारे छे फंदे हमारे आगे के पाटके होगे अब आगे के दस फंदे हम अपने बाज्यू के बनाएंगे इसके लिए मैं अपनी दूसरी उन लेती हूँ कि दसफंदे बनात्यों इस्तों मैंने दसफंदे बना लिए अब इसकी उल्टी दुक्षप आ गे तो उल्टी द्रफ सभी संदूं को सीदा बना लेंगे यह मारी दूसरी सलाई है अब इसके अंदर में तीसरी सलाई में आगे जिसमें सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे चोथी सलाई में भियम सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे सीधना बनागे यह आगे का मारा बोडर हो जाएगा पांच्वी सलाई सीधी तरब से सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे और छटी सलाई में सभी फंदों को गटा के अपनी बाजू को कम्प्लिट करते हो इस तरह हमारी एक बाजू कम्प्लिट हो गई है अब पीछे के पाट के 10 फंदे हम अपनी इसी सलाई में बना लेंगे फिर 10 फंदों में बाजू बनाएंगे फिर आगे के 6 फंदे हम इसी सलाई में बना लेंगे तो कुल हमारे 22 फंदे तो चोली के हो जाएंगे और दूसरी बाजू कम्प्लिट कर लेंगे तो यह कम्प्लिट करते हूं फिर मैं आपको दिखाते हूं इस तरह मैंने अपनी दोनों बाजू कम्प्लिट कर लिए और अपने सभी फंदों को एक इसलाई में ले लिए अब इसके अंदर इसे लंबाई तक इसे कम्प्लिट करेंगे सीधी मैंने इसे लंबैता रिये है और हमारी चोली कंप्लिट होगी अब शकने रगेरा बनांगे गेरा बनाने के लिए मैं इसके रनल नमबर के स्लाई का य्यूज करूंगे चोली अमने 10 नमबर से बनाई है तो शुरू में 시간이 मेश के अंदर एक दो फंदे उल्टे बनावंगे फिर उनको पीछे करके एक फंदम सीध्या बनाएंगे तो इसे उनको दो बार लपेट की सीधर बनाना है है फिर उनको आगे करेंगे अगले फंदे को एक का दो करेंगे फिर अगले फंदे को सीधा बनाएंगे उनको दो बार लपेट के तो हमें एक फंदे को तो एक का दो करना है दूसरे फंदे को सीधा बनाएंगे उनको दो बार लपेट के तो ये उनको आगे करेंगे अपने इस फंदे को पहले उल्टा बनाएंगे फिर इसे सीधा तो हमारे बीच का एक फंदा एक का दो गया अगला फंदा उन हमारा पिछे ये अगले फंदे को सीधा बनाएंगे उनको दो बार लपेटके में बनाना है फिर उनको आगे करेंगे एक फंदे को एक का दो करेंगे अगले फंदे को में उनको दो बाला पेट के बनाना है इस तरह बनाते हैं इसके लास्ट में आते हैं हम लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे इन तीन फंदों को उल्टाई बना लेंगे शुरू हमने दो फंदे बनाया थे लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे अब इसके में रोंग साइड में रोंग साइड में शुरू के दो फंदे तों उल्टे बनाएंगे उण को पीछे करेंगे एक फंद हमारा सीधा बनेगा और जो हुमने उणको दो बार लपेट के बनाये था उणको आगे करेंगे इस फंदे को खोलेंगे जैसे उल्टी तरफ से भी उणको दो बार लपेट के बनाएगे शुरूर के लास्ट के दो दो फंदे तो हमें सीधी स्लाई और उल्टी स्लाई दोनों स्लाई में उल्टे बनाने सीधी स्लाई में सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे बीच के एक फंदे को सीधा बनाएंगे उनको दो बार लपेट के उल्टी स्लाई में सभी फंदों को सीधा बनाएंगे लेकिन जिस फंदे को हमने उनको दो बार लपेट के बनाये था उस फंदे को उल्टी स्लाई में उल्टा बनाएंगे लेकिन उनको दो बार लपेट के बनाये फिर आगे दो फंदे हैं इने हम दोनों को सीधा बनाएंगे फिर उनको अपने तरफ करेंगे इस फंदे को खोलेंगे उनको दो बार लपेट के से उल्टा बनाएंगे फिर उनको पिछे करेंगे आगे दो फंदे उल्टे इने दोनों को सीधा बनाएंगे फिर उनको आगे करेंगे इस फंदे को उनको दो बार लपेट के बनाएंगे इस तरह बनाते हैं हमारी ये गेरे की second row complete होती है लास्ट के दोनों फंदें उल्टे बना लें अब अपने हो सीधी तरफ आगाएं तो सीधी तरफ शुरू के दो फंदे तो मैं उल्टे बनाती हूँ फिर उनको पिछे करेंगे जिस फंदे को अमने दो बार लपेट के बनाया था उसे सिधी तरफ से भी दो बार लपेट के बनाएंगे फिर उनको पिछे करेंगे, इस फंदे को सीधा करेंगे, खोलेंगे सोरी, रिसे उनको दो बार लपेट के हम सीधा बनाएगे इस तरह बनाते हैं हमारे ये थर्ड रोग अंप्लिट होती है अब हम फोर्थ रो में आगे अपने घेरे की, जो रोंग साइड से हैं, तो शुरू के दो फंदे तो हम उल्टे बनाएगे फिर एक फंदा हमारा सीधा बनेगा, फिर आगे जो फंदा हमने उनको दो बार लपेट के बनाया था, उसे उनको आगे करके उल्टा बनाएगे लिकिन हमें उनको दो बार लपेट के बनाना है, फिर आगे के बीच के दो फंदे हमारे सीधे बनेगे, फिर उनको आगे करेंगे, इस फंदे को वापस से दो बार लपेट के बनाएगे, इसरे बनाते हैं, इसके लास्ट में आते हैं, लास्ट के दो फंदे हमारे उल्टे इने उल्टा बना लें इस्तरे हमारे ये चार सलयां कम्प्लीट हो गई है अब इसके अंदर में अपने डिजाइन बनाएंगे शुरू के दो फंदे इनमें से में एक ही फंदा उल्टा बनाती हूं इसके पास वाले फंदे को जो मारे सीधा फंदा इसके पास वाले फंदे को एक का दो करते हैं फिर जो पास वाला फंदा है इसको इस तरह से खोल लेंगे एक, दो, तीन, चार, चार पर खोलने के बाद अपने इस फंदे को अपनी सलाई में लेंगे, प्रिंग चारों उनके उपर से इसे इस तरह से उतार देंगे और इन चारों उनको अपनी दूस्ती सलाई में लेंगे, प्रिंग उनको दो बार लपेट के सिधा बना लेंगे, तुमारी एक तरह से केबल बन ज़ा दिए, फिर आगे हमारे दो फंदे हैं, तो ये दोनो फंदे हमारे दोनों डिजाइनों के पास हैं, इसलिए इने दोनों क हम एक का दो कर देंगे तो बीच में अब हमारे चार फंदे हो जाएंगे इस तरह से फिर आ गया हमारे डीजाइन वाला फंद आ गया इसे खोल लेंगे एक दो तिन चार इस फंदे को अपनी सलाई में ले लेंगे अरीने चारों उनको अपने इस फंदे के उपर से इस तरह से उतार देंगे फिर से अपनी दूसरी सलाई में लेंगे रिसे सीधाई बना लेंगे उनको दो बार लपेट के इस तरह से हमारे केबल बनता है बीच के दो फंदे हैं इन्हें दो का चार करेंगे एक फंद हमारे इस डिज चार फंदे हो जाएंगे दो की जगे और हमारे सीधे फंदे की जगे इस तरह से केबल बन जाएगे तो इन्हें चार फंदो को हम खोल लेंगे फिर नीच वाले फंदे से चार उनको निकाल लेंगे और फिर जो केबल बनेगी उस केबल को उनको दो बार लपेट के सीधा बना के इस तरह बनाते हुए ये रहों कंप्लिट करते हूं फिर में आपको दिखाते हूं यस तरह भनाते हुए मैंने एपनी रहों कंप्लिट कर लिया इसके अंदर होपल हमारी नो जगे केबल बनी अभित आपको दिखाए नहीं देरी जैसे बड़ी साइज हो जाएगे तब आपको आसाने से दिखाए देगी इसमें मैंने नो जगए केबल बनाई है और बीच में हमारे सभी जगे चार-चार फंदे हो गए क्योंकि केबल के पास वाले फंदे को हम एक का दो करते हैं दोनों तरफ का अब इसकी रोग साइड में आ गए रोग साइड में जिस तरह से में अपना डिजैन बनाते हो उसी तरह से बनेगा शुरू की दो फंधे तो मैं उल्टे बनाऊगे अब आगे कि हमारे एक की जगे दो फंधे सिध्य बनेगे फिर उनको आगे करेंगे, अभी हमारा केबल वाला फंद आ गया, इसको खोलेंगे उनको 2 लपेट के उल्टा बनाएंगे, फिर उनको पिछे करेंगे बीच में, बीच में 2 फंदे, 9 के 4 फंदे हमारे सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर उनको अपने दरफ करेंगे, केबल वाला फंद आगे, इसे खोलेंगे, उनको दो बार लपेट के इसे उल्टा बनाएंगे, फिर उनको पीछे करेंगे, बीच में दो की जगें हमारे चार फंदे सीधे बनेगे, इसरे हमारी ये रो कम्प्लिट होत है, अब last में हमारे 3 फंदे बचें, ये मैंने उनको दो बार लपेट के इस फंदे को उल्टा बना लिया, last में 3 फंदे हैं, एक फंदा तो हमारा सीधा बनेगा, दो फंदे हमारे उल्टे बनेगे, बसामे शुरू के last के दो दो फंदे उल्टे बनाने जिसे, इसले हमारे दोनों तरफ ये दो-दो फंदों का बोडर हो जाता है अगर आप अपनी ड्रेस्ट को खुला रखते हैं तो ये बोडर आप बनाएं अगर आप से लाई करते हैं तो इसे बोडर को ना भी बनाएं तो शुरू के दो फंदे में उल्टे बनाऊंगी फिर एक फंदा और उल्टा बनेगा क्योंकि हमारे सीधी तरफ है तीन फंदे फिर हमारे केबल वाला फंदा आगया उनको पिछे करेंगे फंदे को खोलेंगे रिसे उनको दो बार लपेट के सीधा बनाएंगे उनको अपने तरफ करेंगे अब बीच में हमारे चार फंदे ब इस तरह हमारी सीधी तरफ से बनेगी बस हमें ये जो केबल वाला फंदा है उसको सीधी तरफ से भी उनको दो बारला पेट के बनाना है और उल्टी तरफ से भी उनको दो बारला पेट के बनाना है सीधी तरफ से सीधा बनेगा उल्टी तरफ से फंदा उल्टा बनेगा सीधी तरब से बीच के फंदे अमारे उल्टे बनते हैं और उल्टी तरब से सभी फंदे अमारे सीधे बनते हैं तो दोनों रों कम्प्लेट करते हूं फिर उसके बाद अपनी दूसरी डीजैन डालेंगे इसे बनाते हैं मैंने इसकी दोनों सलाईयां कम्प्लेट कर ली अब इसकी वापस अपने केबल की दूसरी डिजेन बनाएंगे शुरू के एक रिक दो फंदे तो अमारे यह पट्टी के होगे यह आपके उपर अगर आपको खुला रखना है तो बनाएं नहीं तो आप इसे ना भी बनाएं एक फंदा उल्टा हो रहे हैं तीन फंदे उल्टे बनाएं अब उनको पिछे ले जाएंगे आप चाहें तो इसी सलाईस से बना ले नहीं आप दूसरे इस बहिस से बना ले ले में एक । दो में चोटी बार केबल खोलेंगे तो अमारे उन चार फंदों में आएकत बहुत तऱे पहले अ dif इस ने अपनी अब इने वापास अपनी सलाई मिलेंगे उनको दो बार लपेट की से सीधा बना देंगे इस तरह से हमारी ये केबल बच जाती है फिर आगे हमारे चार फंदे उल्टें स्वरी हमने फंदा ने बढ़ाया पहले जो केबल के पास वाला फंद है उसे एक का दो करते हैं क्योंकि इस वाली रो में हमारे फंदे भी बढ़ते हैं फिर हमारे केबल वाल फंदे को उनको दो बार लपेट की बना लेंगे अब ये केबल के पास वाला फंद आ गया इसे पहले एक का दो करेंगे हम फिर बीच के बीच में हमारे चार की जगह छह फंदे हो गए शुरू में दो थे फिर चार हो गए अब छे हो गए जब हम अपनी केबलबाली डिजाइन बनाएंगे तब उस वाली रो के अंदर केबल के पास वाले दोनों साएड़ों को फंदों को एक का दो करते हैं वापस से खोल लेंगे एक दो तीन और ये चार अब इन चारों उनको अपने इन चारों फंदों के उपर से इस तरह से पकड़के आसानी से उतार लेंगे उनको दो बार लबन बन गई फिर केबल के पास वाला फंद आ गया इसे एक कदो लेंगे इस तरह से हमारे योग निकलेगी उसके बाद की तीन रो इसा इस इतरह से निकलेंगी ये रो ठेपके तो फिर आपको एक रो बताती हूं इस इससे मैंने अपनी ग्रों कम्प्लिट कर लिए है इसी तरह से हमारी सभी रों निकलेंगी अब उल्टी स्लाई में जो फंदे हमारे उल्टी स्लाई के अंदर शुरू के में दो फंदे तो उल्टे बनाऊंगे फिर आगे हमारे तीन फंदे बनेंगे अब किसी दे एक दो तीन फंदे उनको अपनी तरफ करेंगे यह हमारा केबल वाला फंद आ गया इसे उनको दो बार लपेट के उल्टा बनाएंगे फिर उनको आगे करेंगे अब इस बार हमारे बीच में छे फंदे बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे हफंदे फिर हमारे केबल वाला फंद आ गया इसी तरह से हमारी पूरी रो निकलेगी उल्टी तरफ से सीधि तरफ से सभी फंदे उल्टे निकलेंगे बस केबल वाले फंदे को हमें उनको दो बार कर लपेट के फिर बनाना है फिर वापस से अपनी उल्टी स्लाई में आगे उल्टी स्लाई में बीच के सभी फंदे हमारे सीधे निकलेंगे और केबल वाला फंदा उल्टा बनेगा उनको दो बार लपेट के शुरू के लास्ट के दो दो फंदे हम उल्टे बन तो मैं यह तीनों कम्प्लेट करती हूं फिर एक बार आपको फंदे बढ़ा के और बताते हूं इस तरह मैंने अपनी यह तीनों स्लाईय कम्प्लेट कर लिए अब वापस अपनी केबल के डिजैन बनाएंगे तो शुरू के उल्टे फंदे नहीं उल्टा बनाएंगे दो लेंगे केबल वाली फंदे से केबल बनाएंगे एक दो तीन चार तीवापस से चार फंद आ गए अब इन चार उनको इन चार फंदों के पर से इस तरह से उताग लेंगे फिर उनको दो बाल लपेट के सीदधर बनालें इस तरह से आहिए के लगो आपको अलग से नजारा आ ओैए विस तरह से केबल बन जाता है विल्कुल यह क्योश्य की तरहले लगती है लेकिन्द्रय बनाई सलाई इस उनका अगे करेंगे केब एक, दो, तीन, चार, फिर केबल के पास वाली फंदयों कम एक का दो खर लेंगे, फिर केबल बनाएंगे, अब बीच में हमारे आठ फंदयों जाएंगे, दो, चार, छे, आठ, फिर हम तीन सलाइयां और निकालेंगे, फिर वापस से केबल बनाएंगे, फिर बीच में हमारे अपनी सलया निकालेंगे हैं इतना बनाकर complete करते हूं फिर मैं आपको दिखाऊंगे हुसरे बनाते हैं यह सबीरो complete कर लिए ने हैं अब इसके अंदर वापस अपनी केबल बनाएंगे तहां पे मैं इसमें white color लगाऊंगे आप चाहिए इसी color से बना सकते है अगर आपको pure-dress एक color से बनानी है तो आप इसे एक color से बना सकते है मैं यहाँ पे इससे return को cut करके आपे white color कि यूण लगाते है अब अपने white color कि यूण लेंगे अब यहाँ पे हम सबी फंदों को सीधा बनाएंगे उल्टाना बना के बनाते उसके केबल वाले फंदे तक आ गए हम वापस अपने केबल बनाएंगे यहापे हमने केबल के पास वाले फंदे को एक का दू नहीं किया है क्योंकि अब आगे हम अपने समें और लंबाई नहीं करेंगे कर दो कि अब इन चारों को इसके पर से तार लेते हैं इस तरह से अब इस फंदे को सिंगल ही बना लेंगे सीधा ना तो हमें कोई फंदा बढ़ाना है ना इसको उनको दो बार करके बनाना है इस तरह हम सभी फंदों को बनाएंगे बीच के सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे इस तरह बनाते हुए इसको मैं रोको पूरा कंप्लिट करते हूँ बस हमें इस बार फंदे सभी सीधा बना लिए उल्टी तरफ आगे उल्टी तरफ भी सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे और सीधी तरफ आके सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे और सीधी तरफ आके मेरे ड्रेस कम्प्रेट हो जाती है इसके अंदर मैंने डोरे डाल लिए यह आपके उपर है आप डालना चाहिए तो डालने निसे सिंपल भी रख सकते हैं यहां पे इसमें एक आगे हम चिट बटन लगा लेंगे क्योंकि यह हमने उल्टी तरफ से बनाई है इसलिए थोड़ी पालना चाहिए द रख से तरह दो ठालना चाहिए